पुलिस लाइन पर एक पीड़ता अपनी सिकायद लेकर पुलिस अधिचक से मिलने पहुचे पीड़ता अपनी सिकायद पुलिस के आला अधिकारियों के साथ साथ प्रदेश के मुख्यमंत्री से न्याई की गवार लगई पूरा मामला जन्पत के ठाना लाइन पर छेतर के लेवर कालोनी से जुड़ा है पीड़ता अपनी ही भाईयों से पीड़ित है इलाका पुलिस पारिवारिक मामला बताते हुए मामली को लड़कर रही है पीड़ता न्याई की तला से भटकती नजर आ रही है प्रोजवास से समधाता अमित पारसर की रिपोर्ट है इस क्या चिन्प मैं अपने भाईयों से बहुत तेड़े तु पिछली चार साल से वो मेरे साथ भी मार पिटाई करते रहे हैं और कल रात को उन्होंने मेरी छोटी बेहनों के साथ बहुत मार पिटाई की है इस बहुत मेरी मा के साथ मार पिटाई की है मेरे बहुत मार पिटाई की है जो बहुती न्यायती बद्तमीज लड़के है और उन से हमें सब दहनों का अपनी जान का खत्रह है कारण सिर्फ इतना है कि वो नहीं चाहते हैं कि घर में लड़किया अच्छे से रहें उन्हें गंदे-गंदे-आरोप लगाते हैं और यह चाहते हैं कि गंदे-गंदे-आरोप में वो लड़किया इस घर को छोड़के चली जाए और उन्हें जायदाग को हतियाने का मौका मे कि अपने चेत्री आपने मैं आपने कर दिये लेकिन थानलाइन पर कोई सुनवाई नहीं करते हैं यह क्या वज़े हैं इसके लिए आप अपके भाई हैं वह भी नहीं है और बजाएं उन्होंने बना कर रखें बजाएं कोई बीनियां तिर्था यह चाहते हैं कि यह लड़के करण सिर्फ इतना ही है उनके दिमागों का कारण वो गढ़ि साभ के दिश्म की मालेग के तरहे क्व फृती कंव किizza मतलब के नहीं कि नहीं कि कि इतनी तो इतनी वजा आपके वालिदा है यह डमशे मेरिया अगर कुछ अच्छी होते तो शायदा जी मैं यहां नहीं होती है अगर कुछ करते होते तो बहनों पर इतना दिमाओं नहीं लगा हैा है जो फे कov קल लाई है इत मैं ह erfolgाज सब्सक्राइब